नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
cm Hemant की 8 दिसंबर को गढ़वा में खतियानी जोहार यात्रा। Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन 8 दिसंबर को खतियानी जोहार यात्रा का शुभारंभ करेंगे। इसकी शुरुआत गढ़वा से होगी। इसे लेकर तैयारी शुरू कर दी गई है। बता दें, गढ़वा में Jharkhand मुक्ति मोर्चा जिला कमेटी की बैठक मंत्री मिथिलेश ठाकुर के आवास पर जिला अध्यक्ष तनवर आलम खान की अध्यक्षता में की गई। इसमें 8 दिसंबर को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की खतियानी जोहार यात्रा की तैयारी को लेकर चर्चा की गई। Jharkhand मुक्ति मोर्चा की बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि झंडा, पोस्टर, बैनर के जरिए प्रचार प्रसार कर गढ़वा जिले की आम जनता को इसकी जानकारी दी जाएगी, ताकि Jharkhand मुक्ति मोर्चा की नीति की जानकारी लोगों को मिल सके और इससे प्रभावित होकर वे पार्टी का दामन थामे। जिला अध्यक्ष तनवीर आलम खान ने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के गढ़वा कार्यक्रम से पार्टी कार्यकर्ताओं में काफ़ी उत्साह है। Jharkhand के पैंसठ लाख गरीब परिवारों को मिलेगी चना का दाल। Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार की बजट घोषणा के नौ माह बाद गरीब परिवारों को जनवरी से दाल मिलेगी। इस योजना से राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम व राज्य खाद्य सुरक्षा अधिनियम से जुड़े पैंसठ लाख से अधिक गरीब परिवार लाभान्वित होंगे। खाद्य आपूर्ति विभाग ने दाल खरीद को लेकर प्रक्रिया शुरू कर दी है। दिसंबर माह में प्रक्रिया पूरी करने के बाद दाल का आवंटन किया जाएगा। निविदा खोलने की तिथि 26 दिसंबर निर्धारित की गई है। इसके बाद कार्यादेश का आवंटन होगा। बता दें, Jharkhand के पैंसठ लाख गरीब परिवारों को जनवरी से दाल मिलेगी। सरकार की ओर से चालू वित्तीय वर्ष 2022-23 में योजना से जुड़े परिवारों को अनुदानित दर पर एक किलोग्राम दाल प्रति माह उपलब्ध कराने की घोषणा की गई थी। इसको लेकर 490 करोड़ रुपए के व्यय का प्रस्ताव है। बजट घोषणा के बाद अगस्त माह में इस योजना को कैबिनेट से मंजूरी मिली है। रैप वाक में दिखा झारखंडी ट्राइबल परिधान। हाल ही में आयोजित जनजातीय उत्सव में मॉडल ने झारखंडी पारंपरिक परिधान को रैप पर उतारा। इसे ट्राइबल फैशन इंडस्ट्री से जुड़े शहर के ही युवतियों ने पेश किया है। फैशन शो की सराहना राज्यपाल व मुख्यमंत्री ने भी की है। उत्सव में राज्य के करीब हर जनजातीय परिधान को प्रदर्शित किया गया। इसके पीछे वर्षों की कड़ी मेहनत है, जिससे अब देश विदेश के बड़े फैशन शो के रैप पर जगह मिल रही है। बता दें, मुंडा, खड़िया, उरांव और हो जैसे तमाम समुदाय से जुड़े परिधान अब केवल पारंपरिक लाल पाड़ साड़ी, पंची, धोती, गमछा, टोपी तक की सीमित नहीं रह गए। फैशन डिजाइनर इसे अब मेंस वियर में कुर्ता, बंडी, जैकेट, ओवरकोट, स्कर्ट, फ्राक, टॉप और पगड़ी के रूप में पेश कर रहे हैं। इसके अलावा पारंपरिक परिधान में नयापन लाने के लिए पारंपरिक जेवर में भी आधुनिक कारीगरी की जा रही है।
Giridih में पुलिस मेंस एसोसिएशन का चुनाव। Giridih में पपरवा टांड स्थित न्यू पुलिस लाइन में पुलिस मेंस एसोसिएशन का चुनाव रविवार की सुबह नौ बजे से शुरू हो गया है। कुल सात पदों के लिए हो रहे इस चुनाव में बारह सौ सड़सठ मतदाता अपने अधिकार का इस्तेमाल कर रहे हैं। अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सचिव, संयुक्त सचिव, कोषाध्यक्ष, अंकेक्षक और केंद्रीय सदस्य पद के लिए हो रहे चुनाव को लेकर सुबह से ही न्यू पुलिस लाइन में काफ़ी संख्या मतदाता कतार में लगकर अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर रहे हैं। वहीं मतदान के दौरान किसी प्रकार की कोई हंगामा नहीं हो, इसे लेकर सुरक्षा व्यवस्था भी दुरुस्त। टैगोर हिल काटने मामले में डीसी ने सीओ से मांगी रिपोर्ट। Jharkhand की सांस्कृतिक धरोहर टैगोर हिल पर भूमाफियाओं द्वारा कब्जा किए जाने की खबर छपने के बाद जिला प्रशासन की नींद खुली है। बता दें, रांची डीसी राहुल कुमार सिन्हा ने टैगोर हिल पहाड़ को काटने और यहां हो रहे अवैध निर्माण की जांच करने का आदेश दिया है। बड़गाई सीओ को टैगोर हिल का स्थल निरीक्षण कर रिपोर्ट सौंपने को कहा गया है। सीओ को यह भी निर्देशित किया गया है कि वह पार्किंग स्थल के लिए जगह चिन्हित करे, जिससे पार्किंग का निर्माण कराया जा सके। इधर बड़गाई सीओ ने बताया है कि इस संबंध में अभी कोई लिखित आदेश नहीं मिला है। जांच में पहाड़ काटने और अतिक्रमण की पुष्टि होने पर कार्रवाई की जाएगी। बीरभूम नरसंहार का मुख्य आरोपी लालन गिरफ्तार। पश्चिम बंगाल के बीरभूम जिले के रामपुरहाट थाना क्षेत्र अंतर्गत बागटुई गांव में हुए नरसंहार के मुख्य आरोपी लालन शेख को आखिरकार केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो की टीम ने गिरफ्तार कर लिया है। लालन शेख को पड़ोसी राज्य Jharkhand के पाकुड़ जिला से गिरफ्तार किया गया। बता दें, शनिवार देर रात सीबीआई के हत्थे चढ़े लालन शेख को रविवार को रामपुरहाट महकमा अदालत में पेश किया गया। उसे छह दिन की सीबीआई हिरासत में भेज दिया गया है। रामपुरहाट थाना अंतर्गत बरसाल ग्राम पंचायत के तहत बागटोई ग्राम में तृणमूल कांग्रेस के नेता तथा उप प्रधान भादु शेख की बम मारकर हत्या की बाद भादु शेख के समर्थकों ने गांव में दस घरों को पेट्रोल डालकर जला दिया था। इस अगजनी में दस लोगों को जिंदा जला दिया गया था। भादु शेख के खास लालन शेख ने ही लोगों को जिंदा जलाने की घटना को अंजाम दिया था। Jharkhand के नौ जिलों के किसानों को प्राकृतिक खेती की मिलेगी ट्रेनिंग। Jharkhand के साहेबगंज समेत नौ जिलों में जल्द ही किसानों को प्राकृतिक खेती की ट्रेनिंग दी जाएगी। किसानों को रासायनिक खाद का इस्तेमाल करना छोड़ प्राकृतिक खेती करने के लिए बढ़ावा को लेकर जागरूक किया जाएगा। बता दें, देश भर के 425 जिलों में प्राकृतिक खेती करने के लिए कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। इसके तहत किसानों को प्राकृतिक खेती के तरीके बताए जाएंगे। केवीके के मुख्य कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर अमृत कुमार झा प्राकृतिक खेती के लिए आयोजित राष्ट्रीय कार्यशाला में भाग लेने राजमाता विजयाराजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय ग्वालियर पहुंचे हैं।
देवघर डीसी ने एक सौ चौरासी दिव्यांगों को दिया प्रमाण पत्र के साथ ट्राईसाइकिल। विश्व दिव्यांगता दिवस के अवसर पर शनिवार को इंडोर स्टेडियम में दिव्यांगों के बीच प्रमाण पत्र वितरण के लिए विशेष कैंप का आयोजन किया गया। इसका शुभारंभ डीसी मंजूनाथ भयंत्री ने किया। कार्यक्रम में एक सौ चौरासी दिव्यांगों के बीच प्रमाण पत्र का वितरण किया गया, जिसमें आर्थो तिहत्तर, ईएनटी छप्पन, मानसिक नौ और आंख से संबंधित छियालीस दिव्यांग शामिल हैं। वहीं अत्यंत जरूरतमंद दिव्यांगों को डीसी ने ट्राईसाइकिल भी दी है। Jharkhand के जंगलों में नाइट्रोजन की भारी कमी का चिंता का विषय। Jharkhand के जंगलों के लिए इन दिनों नाइट्रोजन की भारी कमी चिंता का एक विषय बना हुआ है, क्योंकि इस वजह यहाँ की मिट्टी पौधे के पनपने के लिए बेहतर साबित होने में नाकामयाब हो रही है। हाल ही में सामने आई एक रिपोर्ट में यह खुलासा हुआ है कि Jharkhand के जंगलों की मिट्टी में नाइट्रोजन का स्तर घटता जा रहा है। इस पर बात करते हुए एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा है कि केंद्रीय वन और पर्यावरण मंत्रालय के निर्देश पर Ranchi स्थित इंस्टीट्यूट ऑफ फॉरेस्ट प्रोडक्टिविटी के तैयार किए गए वन मृदा स्वास्थ्य कार्ड की रिपोर्ट में यह निष्कर्ष सामने आए हैं। शादी समारोह से एक युवती ने उड़ा लिए दुल्हन के 9 लाख के जेवरात। मोराबादी स्थित मान्य पैलेस में शादी समारोह के दौरान एक युवती ने जेवरात से भरा बैग उड़ा लिया। इस संबंध में विनोद कुमार ने लालपुर थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई है। पुलिस का कहना है कि शुक्रवार की रात मोराबादी स्थित मान्या पैलेस में विनोद कुमार की बेटी की शादी थी। शादी के दौरान एक युवती समारोह में पहुँची। युवती ने लाल रंग का कपड़ा पहन रखा था। वह काफ़ी देर तक समारोह में मौजूद रही। खाना खाने के बाद युवती जयमाला का इंतजार कर रही थी। जयमाला जैसे होने लगा तो युवती दुल्हन के कमरे में गई और जेवरात और पैसा से भरा बैग लेकर फरार हो गई। बैग में 9 लाख रुपए के जेवरात और 2 लाख कैश भी था। पंकज मिश्रा समेत आठ पर दर्ज हुई प्राथमिकी। साहेबगंज के निब्बू पहाड़ पर अवैध खनन मामले में शिकायतकर्ता विजय हांसदा द्वारा कोर्ट में अपनी शिकायत पर कायम रहने का आवेदन देने और पुलिस पर धोखाधड़ी का गंभीर आरोप लगाने के बाद आखिरकार एससी एसटी थाने में पंकज मिश्रा सहित आठ लोगों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया गया है। मामले में पंकज मिश्रा के अलावा जयप्रकाश नगर निवासी विष्णु यादव व पवित्र कुमार यादव, शोभनपुर भट्टा निवासी राजेश यादव, लकड़ा कोल निवासी संजय कुमार यादव, रामपुर करारा निवासी बच्चू यादव व संजय यादव तथा मंगलहाट निवासी सुमेश मंडल आरोपित बनाए गए हैं। इन सभी पर अवैध खनन के अलावा शिकायतकर्ता के साथ मारपीट, गाली गलौज व उत्पीड़न का आरोप है। जामताड़ा सदर अस्पताल की दुर्दशा देख भड़के विधायक। जामताड़ा विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी शनिवार को जामताड़ा के सदर अस्पताल पहुंचकर पूरे अस्पताल का औचक निरीक्षण किया। मौके पर विधायक अस्पताल की व्यवस्था देखकर भड़क उठे।
विधायक ने बताया है कि ऐसा पहली बार उन्होंने देखा है कि अस्पताल में एक भी मरीज नहीं है और न ही डॉक्टर हैं। सिविल सर्जन भी अस्पताल में मौजूद नहीं हैं। स्वास्थ्य व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गई है, जो कि चिंता का विषय है। आगे विधायक अल्ट्रासाउंड डिपार्टमेंट पहुंचे, जहां उन्हें बताया गया कि पूरा सिस्टम पीपीपी मोड प्राइवेट पर चल रहा है। Jharkhand सरकार बांट रही बेटी किट। राज्य सरकार की महत्वपूर्ण योजना मुख्यमंत्री बेटी किट का लाभ अब धनबाद में भी लोगों को मिलना शुरू हो चुका है। हालांकि समस्या यह है कि सरकार ने लाभुकों की संख्या से बेहद ही कम बेबी किट उपलब्ध कराई है। किट की उपलब्धता कम होने के कारण सहियाओं और स्वास्थ्य कर्मियों को परेशानी झेलनी पड़ रही है। हर सुबह स्वास्थ्यकर्मी और सहियाएं बेबी किट लेने के लिए सिविल सर्जन कार्यालय पहुंच रहे हैं। दरअसल सरकारी अस्पतालों में जन्म के बाद नवजात बच्चों को राज्य सरकार की ओर से यह किट दी जा रही है। लगभग पंद्रह सौ रुपये की इस किट में नवजात की जरूरत के सभी सामान उपलब्ध कराए गए हैं। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़े के अनुसार धनबाद में प्रतिवर्ष बहत्तर हजार नवजात बच्चों का जन्म हो रहा है, लेकिन पहले फेज में राज्य सरकार की ओर से मात्र ग्यारह हजार चार सौ नब्बे बेबी किट धनबाद को दी गई है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.